Guys, welcome to further classes. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस, हम बात करने वाले हैं Railway NTPC परीक्षा के बारे में। आज 2 फरवरी को जो सेकंड शिफ्ट में एग्जाम हुई थी, उस एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ताकि जिन बच्चों का एग्जाम नहीं हुआ है उन बच्चों को आगे आने वाले एग्जाम के अंदर फायदा मिल सके। ओके, तो बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है जो एग्जाम में पूछा गया था, विश्व का सबसे बड़ा झरना कौन सा है? उस झरने का नाम है एंजल झरना, जो वेनेजुएला के अंदर स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा झरना है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? पहले भी पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो आने वाले एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 8 अगस्त 1942 को शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए कि ओईसीडी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये भी क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है गाइस, रिपीटेड क्वेश्चन है। ओईसीडी के मुख्यालय की बात की गई है तो पेरिस फ्रांस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। अभी वर्तमान में बात करते हैं इसके जनरल सेक्रेटरी कौन है? जोस एंजल गुरिया है। फाउंडेशन हुआ था 30 सितंबर 1961 को, ठीक है। हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस के अंदर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, किस लड़ाई में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था? बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था पानीपत का पहला युद्ध होता 1526 के अंदर, उसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि भारत में पहला परमाणु परीक्षण कब हुआ था? भारत में पहला परमाणु परीक्षण की बात की गई है, ये क्वेश्चन भी कम से कम 5 से 6 बार रिपीट हो चुका है गाइस, तो आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। 1974 के अंदर हुआ था। कहाँ पे हुआ था? पोखरण। कहाँ पे है? राजस्थान के अंदर है। और इसका जो नाम रखा गया था वो रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा। अगला क्वेश्चन देखिए कि सिपाही विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? सिपाही विद्रोह की बात की गई है तो मेरठ से शुरू हुआ था सबसे पहले 1857 के अंदर। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन देखिए, संगाई हिरण किस अभ्यारण्य में पाया जाता है? उस अभ्यारण्य का नाम है कीबुल लामजाओ अभ्यारण्य। जो संगाई हिरण है वो कीबुल लामजाओ अभ्यारण्य के अंदर पाया जाता है, जो कहाँ पे स्थित है? मणिपुर के अंदर स्थित है। बात कर लेते हैं गाइस मणिपुर के बारे में, जिसकी कैपिटल इम्फाल है। मुख्यमंत्री यहाँ पे एन बीरेन सिंह है, राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला है। अगले क्वेश्चन देखिए, अगला है द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के लेखक कौन है? द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के लेखक है सुभाष चंद्र बोस। इनके द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है, द इंडियन स्ट्रगल.
ओके, और गाइज अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है गाइज तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। गाइज अगर आपको इस वीडियो की PDF फाइल चाहिए तो आप जो हमारा Telegram चैनल है उसको ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है उसका। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, एनजीटी की स्थापना कब हुई थी? एनजीटी की बात की गई है, इसकी स्थापना हुई थी 2010 के अंदर। बात करते हैं एनजीटी के जो अध्यक्ष हैं वो हैं जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली के अंदर है। एनजीटी क्या है? राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम। अगला क्वेश्चन है कि वयस्क मताधिकार कौन से अनुच्छेद में है, कौन से आर्टिकल के तहत आता है वयस्क मताधिकार? तो गाइस आर्टिकल 325 व 326 के अंतर्गत आता है वयस्क मताधिकार। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब शुरू हुई थी? जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है वो 2015 के अंदर शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन है, धातु किससे निकलती है? जो मेटल्स है उसको किससे निकालते हैं? मेटल्स को अयस्क से निकालते हैं, धातु को अयस्क से प्राप्त किया जाता है। धातु को किससे प्राप्त किया जाता है? अयस्क से, अयस्क से प्राप्त किया जाता है, अयस्क से प्राप्त किया जाता है मेटल को, धातु को। अगला क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? उस लंबी नदी का नाम है नील नदी, जो कहाँ पे है? अफ्रीका के अंदर है गाइस। विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय कौशल विकास निगम की शुरुआत कब हुई थी? 31 जुलाई 2008 के अंदर इसकी शुरुआत हुई थी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम की। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 में महिला युगल किसने जीता? यह जीता था एक हंगरी से थी, एक फ्रांस से थी। टीमिया बाबोस और क्रिस्टीना मलाडेनोविक जो फ्रांस की थी, इन दोनों ने जीता था ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 में महिला युगल के। अगला क्वेश्चन है कि शांति का नोबेल पुरस्कार 2018 में किसे दिया गया? किसे मिला था? डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को मिला था शांति का नोबेल प्राइज 2018 के अंदर। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है एक और पुस्तक पूछी गई है। एक पुस्तक पहले पूछी गई थी द इंडियन स्ट्रगल के बारे में, जो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखी गई। एक और पुस्तक के बारे में पूछा गया है ए पैसेज ऑफ इंडिया, पुस्तक के लेखक कौन है? एडवर्ड मार्गन फास्टर्ड इसके लेखक है।
अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया में कौन सी गैस बाहर निकलती है? फोटोसिंथेसिस के अंदर जो गैस बाहर निकलती है वो है ऑक्सीजन। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि भारतीय संविधान कितने दिन में बनकर तैयार हुआ था। ये गाइज मैंने पहले भी आपको बताया था जब ये क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था। भारतीय संविधान की बात की गई है तो वो लागू कब किया गया था गाइज? 26 जनवरी 1950 को। उसी समय मैंने बताया था कि जो भारतीय संविधान है वो बनकर तैयार हुआ था 2 साल 11 महीने और 18 दिन के अंदर। और मैंने बोला भी था ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा और पूछा गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ था, लेकिन 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था हमारा भारतीय संविधान। अगला क्वेश्चन है कि सूरत की 17 साल की लड़की जो संयुक्त राष्ट्र के यूएनईपी की एम्बेसडर बनी, क्या नाम है? खुशी चिंदालिया। बात करते हैं यूएनईपी के बारे में। गाइस यूएनईपी के बारे में बात करेंगे जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएसए के अंदर है। अभी हेड कौन है? अचीम स्टेनर इसके हेड है और इसका गठन हुआ था यूएनईपी का 22 नवंबर 1965 के अंदर। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है पंडित दीनदयाल उपाध्याय दिव्यांगजन इंस्टीट्यूट कब बनाया गया? यह बनाया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर बनाया गया था गाइस। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए कि उन्नीस सौ इक्यानवे के टैक्स रिफॉर्म के चेयरमैन कौन थे? ये थे राजा जे, राजा जेसुदोस चेलिया, जो उन्नीस सौ इक्यानवे के टैक्स रिफॉर्म के चेयरमैन थे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? अमीर खुसरो का जन्म हुआ था पटियाली, कासगंज, उत्तर प्रदेश के अंदर। उत्तर प्रदेश के बारे में आप सब लोगों को पता है, लखनऊ इसकी कैपिटल है, योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और आनंदीबेन पटेल यहाँ की राज्यपाल है। अगला है कि झेलम के युद्ध में कौन जीता? झेलम के युद्ध के अंदर सिकंदर जीता था और सिकंदर के साथ जो लड़ाई हुई थी, सिकंदर और सिकंदर वर्सेस पोरस, इन दोनों के बीच में लड़ाई हुई थी, जिसके अंदर पोरस को हरा दिया था। पोरस कहां से था? पंजाब से था। गज एक बात यह भी एग्जाम के अंदर पूछी जाती है कि झेलम के युद्ध को और क्या कहते हैं? हाइडेस्पीच क्या कहते हैं? हाई डेस्पीच, हाई डेस्पीच का युद्ध भी इस, इसे कहते हैं। ओके, किसको? झेलम के युद्ध को। अगला क्वेश्चन है देखिए कि काजीरंगा नेशनल पार्क किसके लिए जाना जाता है? ये क्वेश्चन भी पहले मैंने बोला था और पूछा भी गया था। काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में बात की गई है तो एक सींग का गेंडा के लिए जाना जाता है। कहाँ के कहाँ पर स्थित है काजीरंगा नेशनल पार्क? असम के अंदर, आप सब लोगों को पता है। असम के बारे में बात करेंगे जिसकी कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं, राज्यपाल जगदीश मुखी हैं।
ओके, तो गाइज ये थे सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम हुई थी Railway NTPC की, उस एग्जाम के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। आई होप कि आपको ये सेशन भी अच्छा लगा होगा। अगर गाइज आपको ये सेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, और अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। ओके, तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.